हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jhansi institute of commerce में। आज हम लोग बात करेंगे microeconomics के चैप्टर नंबर थर्ड की, जो कि अपना CONSUMER'S EQUILIBRIUM UTILITY ANALYSIS। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं CONSUMER'S EQUILIBRIUM की। CONSUMER'S EQUILIBRIUM में कब होता है? इक्विलिब्रियम का मतलब एक balancing point, maximum satisfaction point. तो कंज्यूमर को मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन कब मिलेगा? जब उसे कम प्राइस में ज्यादा से ज्यादा चीजें मिल जाए, ठीक है। उसके बाद बात करनी हमें UTILITY ANALYSIS की। यूटिलिटी का मतलब क्या होता है? यूटिलिटी का मतलब होता है सेटिस्फैक्शन। आपको किसी चीज को कंज्यूम करने से कितना सेटिस्फैक्शन मिलता है उसे हम लोग बोलते हैं यूटिलिटी। यूटिलिटी का मतलब want satisfying power of goods. कोई गुड्स आपको कंजम्पशन करने पर कितना सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड कर रहा है उसे हम लोग बोलते हैं यूटिलिटी, ठीक है। इसके बाद यूटिलिटी के बारे में बात करें तो क्या हम लोग यूटिलिटी को नंबर टर्म्स में मेजर कर सकते हैं या यूटिलिटी को नंबर टर्म्स में मेजर नहीं कर सकते हैं? इसके लिए दोनों बातें हैं। तो इसके लिए हम लोग दो अप्रोचेस पढ़ेंगे, एक cardinal approach, एक ordinal approach. Cardinal approach हमें मार्शल ने दी थी। मार्शल ने हमसे कहा कि हम यूटिलिटी को नंबर टर्म्स में मेजर कर सकते हैं, जैसे one two three four, hundred, two hundred, three hundred. Utility को हम नंबर टर्म्स में मेजर कर सकते हैं, ये हमसे मार्शल ने कहा। मार्शल ने दी cardinal approach. इसके बाद ordinal approach, ordinal approach Hicks ने दी हमें, और हिक्स ने हमसे कहा कि हम यूटिलिटी को नंबर टर्म्स में मेजर नहीं कर सकते, इसे ओनली एंड ओनली रैंक दे सकते हैं, नंबर टर्म्स में मेजर नहीं कर सकते। दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं टोटल यूटिलिटी की और मार्जिनल यूटिलिटी की। देखो टोटल यूटिलिटी क्या होती है? The sum total of utility. आप जितनी भी चीजें कंज्यूम करते आ रहे हो उनसे जो आपको टोटल यूटिलिटी मिल रही है उसे हम लोग बोलते हैं टोटल यूटिलिटी। मार्जिनल यूटिलिटी का मतलब होता है जो आपको एडिशनल यूटिलिटी मिली या जो आपको टोटल यूटिलिटी में चेंज हुआ उसे हम लोग बोलते हैं मार्जिनल यूटिलिटी। अब हम लोग बात करते हैं एक एग्जाम्पल के। एग्जाम्पल में मैं आज आप लोगों को गोलगप्पे खिलाऊंगा, ठीक है। तो देखो देखो शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या होता है, आपको बहुत तेज भूख लगी हुई है, बहुत तेज भूख लगी आपको, मैं आपको मार्केट ले गया, आपको दिखा गोलगप्पे वाला, आपने कहा भैया गोलगप्पे खिलाओ, मैंने कहा ठीक है। तो गोलगप्पे देखो स्टार्ट करते हैं हम लोग खाना, और हम लोग बात साथ साथ में करेंगे यूटिलिटी की, ठीक है। तो आपको मैंने सिर्फ अभी गोलगप्पे वाले का ठेला दिखाया, आपने कहा भैया सिर्फ दिखाने से काम नहीं चलेगा, मैंने कहा कोई कंजम्पशन नहीं किया आपने, ये बताओ जब आपने कोई कंजम्पशन नहीं किया क्या आपको यूटिलिटी मिलेगी? आप कहोगे भैया बिल्कुल नहीं, ठीक है। उसके बाद आपने पहला गोलगप्पा कंज्यूम किया, भूख तो बहुत तेज लगी थी, यूटिलिटी भी थोड़ी सी ज्यादा मिलेगी, तो ठीक है, पहला गोलगप्पा कंज्यूम किया, आपको यूटिलिटी मिली आठ, ठीक है। मैंने कहा और खाना है, आपने कहा भैया और अभी क्योंकि भूख तो मिटी नहीं है, और गोलगप्पे खाते हैं हम लोग, ठीक है। तो दूसरा गोलगप्पा खाया, आपने यूटिलिटी मिली छः। मैंने फिर पूछा, मैंने और, आपने कहा ठीक है भैया और खिला दो, थोड़ी भूख शांत हुई, थोड़ा और, मैंने कहा ठीक है। आपने तीसरा गोलगप्पा खाया, आपको यूटिलिटी मिली चार। मैंने फिर चौथा और खिलाया आपको, आपको यूटिलिटी मिली दो।
अब मैंने तुम लोगों से पूछा क्या आपको गोलगप्पे खाने हैं? आपने कहा भैया रहने दो, भूख तो मिटी गई है। मैंने कहा नहीं बेटा अभी और खाओगे आप लोग। आप कह रहे हो भैया भूख मिटी गई, मैंने कहा नहीं फिर भी खाओ आप लोग, ठीक है। मैंने आपको जबरदस्ती पांचवा खिलाया, आपने कहा भैया हमारा तो पेट भर गया था, हमें सेटिस्फेक्शन बिल्कुल भी नहीं मिला, यानी आपको सेटिस्फेक्शन मिला पांचवे पे जीरो। मैंने फिर तुम लोग उसका, मैंने कहा बेटा अभी थकना नहीं है, रुकना नहीं है, अभी अभी एक गोलगप्पा और खाओगे आप लोग। आप लोग कह रहे भैया अब तो वॉमिटिंग हो जाएगी, मैंने कहा नहीं बेटा फिर भी खाओ। आप लोग मैंने छठवां गोलगप्पा खिलाया, आप लोग कह रहे भैया मेरे को तो माइनस में यूटिलिटी मिली क्योंकि भूख तो थी नहीं, जबरदस्ती खिलाते जा रहे हो, तो आपको मिला माइनस टू। अब हम लोग यूटिलिटी से बात करेंगे टोटल यूटिलिटी और मार्जिनल यूटिलिटी। देखो टोटल यूटिलिटी क्या होता है, the sum total of utility. देखो जीरो यूनिट पे total utility zero, first unit पे आपको टोटल यूटिलिटी कितनी मिल रही है, एट। सेकेंड यूनिट पे आपको सेकेंड यूनिट पे टोटल यूटिलिटी आपको कितनी मिल रही है, तो एट प्लस सिक्स आपको मिल रही है फोर्टीन, ठीक है। थर्ड यूनिट पे फोर्टीन प्लस फोर एटीन, फिर eighteen plus two twenty, twenty plus zero twenty और ट्वेंटी माइनस टू एटीन। देखिए ये हम लोगों ने जस्ट निकाल दिया कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी। हम लोगों ने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी, तो ये हमें पर यूनिट के हिसाब से दिया था, हमने यहाँ से निकाल दिया टोटल यूटिलिटी। टोटल यूटिलिटी के बाद हम लोग बात करते हैं मार्जिनल यूटिलिटी। मार्जिनल यूटिलिटी का मतलब क्या होता है, जो टोटल यूटिलिटी में चेंज आ रहा है वो आपका कहलाता है मार्जिनल यूटिलिटी। अब देखो पहला जीरो था, जीरो के ऊपर कुछ नहीं है तो पहला डैश, दूसरा एट माइनस जीरो एट, तीसरा फोर्टीन माइनस एट सिक्स, चौथा एटीन माइनस फोर्टीन फोर, फिर ट्वेंटी माइनस एटीन टू और ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी जीरो और फिर माइनस टू। तो ये हम लोगों ने निकाला मार्जिनल यूटिलिटी। अब हम लोग बात करते हैं relationship between total utility and marginal utility की मार्जिनल यूटिलिटी और टोटल यूटिलिटी आपस में किस प्रकार रिलेटेड रहते हैं। तो देखो सबसे पहले हम लोगों ने टेबल में देखा कि टोटल यूटिलिटी अपना क्या होता है, इंक्रीज होता है धीरे धीरे, उसके बाद एक टाइम पे ये मैक्सिमम पहुंचता है, कांस्टेंट होता है, उसके बाद ये कम होने लगता है। और मार्जिनल यूटिलिटी हम लोगों ने देखा ये देखो कम होते होते एक टाइम पर आपकी जीरो आई और उसके बाद आपकी नेगेटिव आ गई। अब हम लोग डायग्राम देखते हैं इन दोनों का। देखो टेबल से हम लोगों ने डायग्राम बनाया, डायग्राम देखो टोटल यूटिलिटी आपकी इंक्रीज होती है, फिर एक टाइम पे मैक्सिमम पहुंचती है, फिर कम होने लगती है। मार्जिनल यूटिलिटी आपकी कम होते होते जीरो और फिर नेगेटिव। तो देखो हम लोग रिलेशन की बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या होता है आपका कि टोटल यूटिलिटी आपकी इंक्रीज होती है, टोटल यूटिलिटी आपका इंक्रीज हो रहा है, मार्जिनल यूटिलिटी आपका क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो पहले पॉइंट पर हम लोग बात करते हैं कि टोटल यूटिलिटी इंक्रीज हो रहा है और टोटल यूटिलिटी कब तक इंक्रीज हो रहा है, जब तक मार्जिनल यूटिलिटी आपका है पॉजिटिव। तो when total utility increases so long as marginal utility is positive, कि टोटल यूटिलिटी आपका इंक्रीज हो रहा है और कब तक इंक्रीज होता है, जब तक आपका मार्जिनल यूटिलिटी पॉजिटिव होता है। उसके बाद दूसरा पॉइंट अगर हम लोग देखें तो टोटल यूटिलिटी हमारे यहाँ पर मैक्सिमम है और मार्जिनल यूटिलिटी क्या है आपका जीरो।
तो when marginal utility is equals to zero, total utility is maximum. Third point, आपका मार्जिनल यूटिलिटी कहाँ पहुंच गया, नेगेटिव में। तो यानी मार्जिनल यूटिलिटी जब नेगेटिव में पहुंच गया तो टोटल यूटिलिटी आपका क्या होने लगा, डिक्रीज होने लगा। उसके बाद एक पॉइंट है आपका कि total utility is equals to क्या होता है, सिग्मा एम यू. अगर हम लोग मार्जिनल यूटिलिटी का टोटल कर दें तो अपना क्या आता है, टोटल यूटिलिटी। और लास्ट पॉइंट कि आपका जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो ये शो करता है, marginal utility implies that total utility is increasing. Total utility increase तो हो रही है, लेकिन किस रेट से इंक्रीज हो रही है, at decreasing rate of marginal utility. देखो हम लोग पांचों पॉइंट की बात करें हम यहाँ पर, तो सबसे पहला पॉइंट है अपना total utility is increasing so long as marginal utility is positive. कि टोटल यूटिलिटी आपका कब तक इंक्रीज हो रहा है, जब तक मार्जिनल यूटिलिटी आपका पॉजिटिव है। उसके बाद मार्जिनल यूटिलिटी जब जीरो होता है तो टोटल यूटिलिटी आपका कहाँ पहुंच जाता है, मैक्सिमम पे। फिर मार्जिनल यूटिलिटी आपका नेगेटिव होता है तो टोटल यूटिलिटी डिक्रीज होने लगता है। फिर total utility is equals to sigma M U, यानी टोटल यूटिलिटी क्या होता है, मार्जिनल यूटिलिटी का टोटल। उसके बाद लास्ट पॉइंट कि मार्जिनल यूटिलिटी आपका क्या शो करता है कि टोटल यूटिलिटी इंक्रीज तो हो रहा है, लेकिन कौन से रेट से इंक्रीज हो रहा है, एट डिक्रीजिंग रेट। अब हम लोग बात करते हैं इस चैप्टर के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो है अपना law of diminishing marginal utility. एक लॉ पढ़ना है जिसमें क्या होता है, डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी। डिमिनिशिंग का मतलब क्या होता है, जो अपनी मार्जिनल यूटिलिटी होती है वो धीरे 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 कम होती आती है। हम लोगों ने डायग्राम में भी देखा था टोटल यूटिलिटी मार्जिनल यूटिलिटी का रिलेशनशिप पढ़ा, उसमें भी हमने देखा कि जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो धीरे धीरे कम होते आ रही है। उसी के लिए हमें यहाँ पर एक लॉ पढ़ना है। देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं लॉ क्या कहता है। देखो लॉ क्या कहता है, as more and more units of the commodity are consumed, marginal utility derived from every additional unit must decline. कि आप जैसे जैसे ज्यादा से ज्यादा units of a commodity are consumed, आप जैसे जैसे ज्यादा से ज्यादा यूनिट्स कंज्यूम करते हो, मार्जिनल यूटिलिटी क्या होती है, एवरी एडिशनल यूनिट पे, हर एक एडिशनल यूनिट पे डिक्लाइन होती आती है, कम होती आती है। यही अपना बेसिक लॉ है। तो law of diminishing marginal utility क्या कहता है, as more and more units of the commodity are consumed, marginal utility derived from every additional unit must decline. ये देखो क्या होता है, it happens in respect of all goods and services. ये लॉ सारे के सारे गुड्स एंड सर्विसेज पे एप्लीकेबल होता ही होता है। उसके बाद इसे हम लोग fundamental law of satisfaction and fundamental psychological law भी बोलते हैं। देखो इसकी और बेसिक दो एजम्पशंस भी हैं, दो एजम्पशंस है, दो चीजें हमें मान के चलनी पड़ेंगी जब ये लॉ हमारा काम करेगा। सबसे पहली चीज तो कि जो भी आप यूनिट यूनिट्स कंज्यूम कर, कर रहे हो उनका एक स्टैंडर्ड होना चाहिए, ठीक है। जैसे एक कप ऑफ टी जिसे आप मेजर कर सकते हो, आप कप ऑफ टी को मेजर कर सकते हो आसानी से। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं ए स्पून ऑफ टी, एक चम्मच, तो क्या चम्मच को हम मेजर कर सकते हैं? मेजर नहीं कर सकते। सबसे पहली असम्पशन क्या है कि आप जो भी कमोडिटी ले रहे हो उसका एक पार्टिकुलर स्टैंडर्ड होना चाहिए जिसे हम मेजर कर सकते हैं, जैसे एक कप ऑफ टी। और दूसरी असम्पशन कि जो भी आप कमोडिटी कंज्यूम कर रहे हो वो कंटिन्यूअस होनी चाहिए, वो कंटिन्यूअस कंज्यूम करनी है आपको, ऐसे नहीं एक आपने अभी कंज्यूम कर ली, एक आप कल करोगे, एक परसों, फिर वो लॉ काम नहीं करेगा, ठीक है। उसके बाद इसका डायग्राम, डायग्राम अगर हम लोग देखें तो ओनली क्या था, मार्जिनल यूटिलिटी था, वही पुराना वाला डायग्राम जिसमें मार्जिनल यूटिलिटी क्या हुआ, सीधा जाके धीरे धीरे कम होते होते आपका कहाँ पहुंच गया था, नेगेटिव पॉइंट। तो दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं CONSUMER'S EQUILIBRIUM की। CONSUMER'S EQUILIBRIUM देखो वो सिचुएशन होती है, वो कंडीशन होती है जहां पर कंज्यूमर को इनकम और मार्केट प्राइस ऑफ गुड्स दे दिए जाए। कंज्यूमर को इनकम दे दी, सपोज करो टू थाउजेंड रुपीज हमने दे दिए, गुड्स के हम लोगों ने मार्केट प्राइस बता दी कि आपको तीन गुड्स खरीदने ही है। अब CONSUMER'S EQUILIBRIUM में कब होगा, जब वो अपनी प्लानिंग इस प्रकार से करे कि कंज्यूमर को क्या मिले, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन। तो देखो CONSUMER'S EQUILIBRIUM क्या होता है, consumer's equilibrium is a situation when given his income and market price of goods, he plans his expenditure in such a manner that he maximizes his total satisfaction. देखो इसके बाद मेनली कोई भी कंज्यूमर कमोडिटी को परचेस करता है तो परचेस करने से पहले तीन चीज जरूर देखता है। वो तीन चीज कौन सी है? सबसे पहली चीज तो प्राइस ऑफ अ कमोडिटी, कि किसी कमोडिटी की प्राइस कितनी है। दूसरा marginal utility of X good, कि जो भी आप गुड खरीदने जा रहे हो उससे आपको सेटिस्फेक्शन कितना मिल रहा है। और तीसरा marginal utility in terms of money, कि आप जो भी कमोडिटी परचेस कर रहे हो उसमें मनी टर्म्स में सेटिस्फेक्शन मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। देखो आपको जैसे पानी की बोतल खरीदनी है, नॉर्मली बीस रुपए में मार्केट में मिल रही है। अब आपको प्यास लगी है, ज्यादा प्यास नहीं लगी है, थोड़ी सी प्यास लगी है। अब आप मार्केट गए, आपने पूछा पानी की बोतल, उसने आपको बताई पचास रुपए, आप खरीदोगे? आप उस टाइम पे नहीं खरीदोगे। तो हमें लास्ट चीज देखनी है marginal utility in terms of money, कि मनी के टर्म्स में भी आपको उतना सेटिस्फेक्शन मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। इसके बाद हम लोग इक्विलिब्रियम पॉइंट देखने के लिए, CONSUMER'S EQUILIBRIUM देखने के लिए हम लोग यहाँ पर दो पॉइंट पढ़ेंगे, दो केस पढ़ेंगे। ये अपना लास्ट टॉपिक रहेगा चैप्टर का, जो है अपना single commodity case, one commodity case और दूसरा टू commodity case. दोस्तों सिंगल commodity case में CONSUMER'S EQUILIBRIUM पर उस सिचुएशन में होता है जहां पर कंज्यूमर को आपको जो यूटिलिटी है वो मनी टर्म्स में बराबर मिले। तो CONSUMER'S EQUILIBRIUM उस सिचुएशन पर होता है जहां पर marginal utility in terms of money is equals to आपका marginal utility of X good upon price of X good. यहां पर कंज्यूमर तब इक्विलिब्रियम में होगा जब उसे मनी टर्म्स में सेटिस्फेक्शन ज्यादा मिलेगा, मनी टर्म्स में सेटिस्फेक्शन इक्वल में। जैसे हम लोग गोलगप्पे खाना स्टार्ट करते हैं तो गोलगप्पे तब तक खाते हैं जब तक हमें मनी टर्म्स में उसका सेटिस्फेक्शन ठीक लगता है। देखो एक एग्जांपल लेते हैं हम लोग, जैसे यहाँ पर हमारे पास एक एक्स कमोडिटी है जिसमें one two three four commodity consume कर रहे हैं। मार्जिनल यूटिलिटी हमें मिल रही है पहले ट्वेंटी, फिर एटीन, फिर सिक्सटीन, फिर टेन, ये मार्जिनल यूटिलिटी है। अब marginal utility of X good दे रखी है, हमारे पास प्राइस है चार रुपए और हम लोग ये मान के चलते हैं कि जब हम लोग अगर एक रुपए अपना खर्च करते हैं तो हमें marginal utility in terms of money कम से कम चार यूटिलिटी तो मिलनी चाहिए। अगर हम लोग एक रुपए खर्च करते हैं तो कम से कम चार यूटिलिटी तो हमें मिलनी चाहिए। अब देखो हम लोग क्या करते हैं, मार्जिनल यूटिलिटी हमें एक्स गुड की दे रखी है, हम लोग marginal utility in terms of money calculate करते हैं। तो marginal utility in terms of money हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो marginal utility of money is equals to marginal utility of X good upon price of X good. देखो marginal utility in terms of money, देखो सबसे पहले ट्वेंटी था marginal utility of X good, तो ट्वेंटी को प्राइस थी हमारे पास four, twenty divide by four ये अपना आ गया फाइव, फिर eighteen divide by four, sixteen divide by four और टेन डिवाइड बाय फोर। तो ये देखो हमने कैलकुलेट किया five, four point five, four और टू पॉइंट फाइव। अब बात करते हैं कि हम लोग कंजम्पशन कब तक करेंगे या कंज्यूमर्स का इक्विलिब्रियम पॉइंट कहाँ पर होगा। तो हमने कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम कहाँ देखा था, जहां पर marginal utility in terms of money आपकी किसके बराबर हो, marginal utility of X good upon price of X good. तो अगर इस सिचुएशन पे देखें तो हमारे थर्ड पॉइंट पे क्या है, फोर है, फोर ही हमारा क्या था, marginal utility in terms of money. हमने माना था कि अगर हम रुपए खर्च खर्च करते हैं तो कम से कम हमें चार यूटिलिटी तो मिलनी ही चाहिए। तो ये अपना कौन सा पॉइंट होगा, ये होगा अपना इक्विलिब्रियम पॉइंट। अच्छा, इक्विलिब्रियम पॉइंट की अगर ऊपर की बात करें, ये फोर पॉइंट फाइव और फाइव, ये कहलाता है आपका कंज्यूमर सरप्लस, यानी यहाँ पर कंज्यूमर को उम्मीद से ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिलता है, जिसे हम लोग सरप्लस बोलते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम लोगों को बहुत तेज भूख लगी थी, बहुत ही तेज भूख लगी थी, हमने सोचा यार गोलगप्पे कितने भी महंगे हो, सपोज करो पांच रुपए या दस रुपए का भी एक होता तो हम लोग कंज्यूम कर लेते। नॉर्मली प्राइस दो रुपए चलता है, हम लोगों ने सोचा अगर दस रुपए का भी मिलेगा तो भी हम कंज्यूम कर लेंगे, क्योंकि भूख बहुत ज्यादा थी। आपने गोलगप्पे वाले से पूछा भाई साहब कितनी प्राइस है, उसने कहा ओनली तीन रुपए। अब आपने कितना सोचा था कि अगर दस रुपए तक होगा तो आप कंज्यूम कर लोगे, लेकिन आपको तीन रुपए में मिल गया, यानी कि जो सात रुपए आपने कम पे किए, आप उससे क्या मानते हो कि ये हमारे लिए सरप्लस है। तो देखो इसी को हम लोग डायग्राम में देखते हैं। तो ये हमारे पास एक्स गुड है, यहाँ पर हम लोग के पास मार्जिनल यूटिलिटी ऑफ एक्स और प्राइस ऑफ एक्स है। हम लोगों ने ये मार्जिनल यूटिलिटी बनाया, ये हमारी प्राइस लाइन, जहां पर मार्जिनल यूटिलिटी और प्राइस लाइन आपकी इंटरसेक्ट करती है वो आपका क्या कहलाता है, इक्विलिब्रियम पॉइंट। और ये जो आपका ऊपर का रीजन है ये हमारा कहलाता है कंज्यूमर सरप्लस, जिसमें कंज्यूमर को बेनिफिट मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा two commodity case, double commodity case, इसे हम लोग बोलते हैं सेवरल कमोडिटी केस की, और एक से ज्यादा जितनी भी कमोडिटी है उन वहां पर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में कहां पर होता है। देखो वहां पर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की सिचुएशन होती है कि marginal utility of X good upon price of X good is equals to marginal utility of Y good upon price of Y good is equals to marginal utility in terms of money, कि जहां पर ये दोनों की marginal utility marginal utility in terms of money के बराबर होगी। कंज्यूमर जो भी अपना लास्ट रुपीस खर्च कर रहा है, लास्ट रुपीस जो स्पेंड कर रहा है, वहां पर कंज्यूमर को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिले, वहां पर मिनिमम मतलब इतना सेटिस्फेक्शन मिले कि उसे marginal utility in terms of money के बराबर हो। अब हम लोग एग्जाम्पल के तरीके से बात करते हैं। जैसे यहाँ पर मैं क्वांटिटी दे रखी है one two three four five, marginal utility पहले एक्स गुड का है, फिर मार्जिनल यूटिलिटी वाई गुड का है। देखो पच्चीस बीस पंद्रह दस जीरो, इसका है तीस छब्बीस पंद्रह दो और जीरो। साइड में हमारे पास है प्राइस है वो है एक रुपए एक्स गुड का, और प्राइस ऑफ वाई है वो भी हमारे पास एक रुपए। यानी अगर हम लोग एक्स गुड कंज्यूम करेंगे एक रुपए खर्च करना पड़ेगा, वाई गुड कंज्यूम करेंगे एक रुपए यहाँ पर भी खर्च करना पड़ेगा। दूसरी बात, हमारे पास इनकम लिमिटेड है, हमारे पास इनकम है ओनली सिक्स। अब आपको सिक्स रुपीज एक्स और वाई गुड्स के ऊपर खर्च करने हैं। देखो मार्जिनल यूटिलिटी हम लोग देखते हैं, सबसे पहले मिल रही है वाई गुड पे थर्टी, यहाँ पर मिल रही है ट्वेंटी फाइव। आप कौन सा गुड परचेस करोगे? जाहिर सी बात है जिस पर हमें ज्यादा यूटिलिटी मिल रही है, यानी ये।
तो आपने एक रुपए वाई गुड पे खर्च कर दिए, आपके पास बचे पांच रुपए इस टाइम पे, ठीक है। दूसरा आपने देखा तो दूसरा भी हमारा क्या है, यहाँ छब्बीस है, यहाँ पच्चीस है। दूसरा भी आप क्या परचेस करोगे, वाई गुड। वाई गुड यानी आपने दो रुपए खर्च कर दिए, अभी भी आपके पास चार रुपए मौजूद हैं। फिर आपने देखा यहाँ पर पंद्रह है, यहाँ पर पच्चीस है। तीसरा आप एक्स गुड खरीदोगे, चौथा आप फिर एक्स गुड खरीदोगे, फिर पांचवा आप एक्स भी ले सकते हो, वाई भी ले सकते हो, और छठवा आप लोगे वाई गुड। तो ये CONSUMER'S EQUILIBRIUM की सिचुएशन होगी लास्ट में, जहां पर यहाँ पर भी पंद्रह हो रहे हैं, यहाँ पर भी पंद्रह हो रहे हैं, और यहाँ पर marginal utility in terms of money के इक्वल है। इसके बाद इसी को हम लोग डायग्राम के फॉर्म में देखें, देखो इस साइड गुड एक्स को लेके चल रहे हैं, इस साइड गुड वाई को लेके चल रहे हैं, और गुड एक्स की ये आपकी marginal utility of X good, ये आपकी marginal utility of Y good. जहां पर ये दोनों इंटरसेक्ट करते हैं वो अपना कहलाता है पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम, जहां पर कंज्यूमर को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिलता है।